हलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चानल ये विजिटेक में आज इस वीडियो में हम जानेंगे पेटियम के बारे में पेटियम से आप किस तरह से मनी ट्रांसफर कर सकते हो उसाथ उसी तरह से आप अपने बैंक वैलेंस को किस तरह से ट्रांसफर कर सकते हो लिंक बैंक अकाउंट को किस तरह से लिंक कर सकते हो और वैलेट किस तरह से एक्टिवेट कर सकते हो पेटियम का इस सभी के बारे में हम जानेंगे उसी तरह से यह जो पेटियम बैंक का भी ऑप्शन आ गया है इसमें पेटियम के तरफ से अगर आप सेविंग अकाउंट ओप कर सकते हो तो यहां पर हम सबस्टे पहले जानेंगे पेटियम के बारे में पेटियम हमने अभी प्ले स्टोर से डाउनलोड किये कर लिया है और यहां पर आपको यह जो मेनू का बटन है यहां पर आना है और यहां पर आपको प्रोफाल के बटन के उपर क्लिक करना है तो पेटियम के प्रोफाल के बटन के उपर आप अगर क्लिक करते हो तो यहां पर आप अगर अपना वैलेट एक्टिवेट करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर यूर वैलेट इस नॉट एक्टिवेट इन लेज देन 30 सेकंड यह मैसेज है इसके उपर आपको आना है और एक्टिवेट नाओ के उपर क्लिक करना है तो अभी आपको अपके पेटियम को अगर करना है तो आप अलगए लगतरी के से कर सकते हो यहाँ पर आप अपना पासपोर्ट का नमबर दे सकते हो वोटर आईडी का सब्सक्राइब का नमबर देना का काम पड़ेगा तो मैं यहाँ पर मेरा डॉकुमेंट देने वाला हूँ ड्राइविंग लाइसंस का तो मैं यहाँ पर अपना ड्राइविंग लाइसंस नंबर लिख लेता हूँ और आपके ड्राइविंग लाइसंस के ऊपर जिस तरह से आपका नाम लिखा है उस तरह से आपको लिख लेना है और यहाँ पर I confirm that the above details are correct and can be used for completing my minimum KYC इसके उपर आपको tick करना है और यहाँ से submit कर देना है driving license यह दिखिए Your minimum KYC is complete and valid is activated for 18 months अभी हमारा जो वैलेट है वो 18 months के लिए activate हो चुका है complete your KYC and get lifetime validity तो lifetime validity के लिए आपको यहाँ पर कुछ चीजे देना है यहाँ पर अभी है मैं फिलाल में cannot send money to friends और cannot transfer money to bank इस तरह के facility यह दो facility मुझे नहीं मिलेगी तो मैं यहाँ पर upgrade account and unlock benefits इसके उपर click करता हूँ तो यहाँ पर मैंने इसके उपर click कर लिया KYC है इसके लिए भी मुझे मेरा जो PTM account है इसके लिए मुझे full KYC अगर करना है तो यहाँ पर कुछ चीजे है यहाँ पर आपको करना है यहाँ पर unlock all benefits complete your full KYC इसके उपर click करना है तो मैं यहाँ पर click कर लेता हूँ और अधार verification आपको करना है nearest अगर यह KYC platform है PTM का तो वहाँ पर जाकर भी आप KYC कर सकते हो तो आपके nearest जो भी store होंगा जो भी KYC करने वाले होंगे वहाँ पर आप जाके कर सकते हो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर nearby KYC points के address दिखाए दे रहे हैं तो इस तरह से यह address के उपर आपको जाकर आप directly इनका KYC कर सकत सकते हो यहाँ पर देखिए यह जो मेरा मेरा जो एडिया है यहाँ पर आपको सभी address दिखाए दे रहे हैं तो मैं अभी फिलाल में full KYC नहीं करना चाहता हूँ इसलिए मैं इसको रहने देता हूँ लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इसे किस तरह से करते हैं full KYC तो अभी हेलाल में मेरा 18 months के लिए यह के वाइजी जो है वह एक्टिवेट हो चुका है तो इस तरह से मैंने अपना KYC के लिए एक्टिवेट किया है और अभी link your bank account तो यहाँ पर मैं bank account link करने के लिए आपर चलिक कर देता हूं तो मैं यहाँ पर मेरा SBI का जो account है वो link करना चाहता हूँ यहाँ पर state bank of India का account select कर लेता हूँ और proceed to send sms इसके उपर click कर देता हूँ यहाँ पर यह automatically यह सभी चीज़े ले लेता है मेरा mobile number ले लेता है और यह UPI से automatic registered हो जाता है और इस तरह से यह मुझे message भी आ गया you have successfully linked your bank account यह देखें यहाँ पर message आ चुका है you have successfully linked your account और इसने मेरा automatically bank account number जो है वो ले लिया है भीम UPI profile से तो इस तरह से मेरा यह काम हो चुका है यहाँ पर दिखाई भी देगा यह देखें request money money transfer इस तरह से यह option आ जाते है और यहाँ से आपने account का अभी एक बार link होने के पास bank balance भी check कर सकते हो यहाँ पर आपको check balance के ओपर click करना है और यहाँ पर back चला जाता हो और यहाँ से add money facility जो है यहाँ से आप अपने wallet में पैसे add कर सकते हो यहाँ पर paytm wallet अभी हमारा activate हो चुका है तो मैं यहाँ से click करके यहाँ से हमें amount डालना है और proceed to add money इसके उपर click करना है तो यहाँ से हमें पैसे भी मिलेंगी अगर आपके पास promo code है तो इसका भी benefit आपको मिलेगा तो इस तरह से आपको आपका paytm account activate करना है आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे comment में जरूर बताए